बड़ी आए स्कूल जाने वाली, घर के कामकर अच्छे से सीख ले, आगे चल कर यही तेरे काम आने वाले, पढ़ लिखकर कौन सा तुछ को करेक्टर बनना है, जल्दी जल्दी बरतन साप कर मा जी, मीरा को भी स्कूल पर दाखिला दिला दीजिये न, उसे भी पढ़ना लिखना जलूरी है, तू चुपकर पढ़ना लिखना यह तो केवल लड़कों का काम है, उन्हें आगे चल कर घरग्रास्ती की जिम्मेदारी जो समालनी होती है अरे, क्या हो रहा है, कौन किसकी जोगदारी समाल रहा है, और हमारी मीरा बेटी क्यों रो रही है देखिए न, बक्त दीदी, दादी मुझे स्कूल ही जाने नहीं देती, कहती है, तुझे पढ़ना लिख कर क्या करना है, आगे चल के चुला चोका ही तो समालना है अरे, यहां तो बहुत गलत बात है माजी, क्या आपको नहीं लगता कि हम बेटी अभी पढ़ लिख कर आगे बढ़े, आज समाल बहुत आगे बढ़ गाया है माजी, आप किस दुन्या की बात कर रही है, हमें किसी सदी में जी रहे है, मैं आज ही ठीचा दीदी से बात करकर मीरा का दाखला स्कूल में कराती हूँ, और हाँ, मैं तो यहां इसलिए आई थी कि मुन्ना को पॉल्यो ड्रॉप दिया कि नहीं, जगा जगा इसके कैम्प लगे हैं, अच्छा हुआ भेंजी, आप आगे, अब मुन्ना को पॉल्यो ड्रॉप भी दे देंगे, और मैं से स्क पॉल्यो जाओंगी, और एक दिन पर लिखकर मेरी तरह बहुत अच्छी डॉप्टर बनोंगी, ठीके बेटर, बहु जरा एक ग्लास पानी तो लाना, अभी लाई बाबुजी, यह लीजे बाबुजी, अरे यह देखो, अखवार में प्यारी बेटी के बारे में कितनी सुन कविता आई है, आओ, मैं तुम्हें यह कविता पढ़कर सुनाता हूँ, कहती बेटी बाब पसार, मुझे चाहिए प्यार दुराब, बेटी की अंदेखी क्यों करता है निश्ठिर संसार, सोचो जरा हमारे बिन बसा सकोगे घर परिवार, गर्भ से लेकर यौवन तक मुझ तुम जन्म किसे से पाओगे, जब बहन होगी घर आंगन में, तो किसे से रुठोगे, किसे मनाओगे, जब दादी नानी नहोगी, तो तुम्हें कहानी कौन सुनाएगा, जब कोई वप्न सुन्दरी ही नहोगी, तो तुम किसे से ब्याह रचाओगे, जब घर में बेटी ही बात कब समझ पाओगे हा तो भागयवान कैसी लगी यह कविता है ना मजएदार काहे कि मजएदार कविता मुझे नहीं आई पसंद अरे कोई घर में है क्या, आई आई ये टीचर दीती, हम आपी का इंतिचार कर रहे थे, हाँ जरा हमें कुछ दिनों के लिए बाहर चले गए इसलिए यहां नहीं आ पाई, डॉक्रण महिंजी कह दीती, आपने मीरा कभी तक दाखला निकर आया, ये तो बहुत मनार छातरा है, हमेशा च्यंक लेके उत्तिन होती है, हाँ, मैं भी तो यहीं चाहती हूँ, कि मीरा स्कूल चाहे, खूब पढ़े, और मेरी याँ सुनता कौन है, हाँ हाँ, खूब पढ़ाओ लड़की को, और भार वेजो, जब कुछ गलस सलत हो जाएगा ना, तो मूझ जुपाने की भी जगर नहीं मिलेगे, अरे माजी, आप कहां की बाद कहां लेकर बैठ गए, मीरा को दसे तक तो पढ़ाई पूरे कर लेने दितिये, आगे के पढ़ाई के बारे में माज में सोचेंगे, हाँ, टीचर दिती, हम मीरा को अवश्य स्कूल भेजेंगे, मैं उसे मेरे जैसा से कह रहाऊं की बीरा को भी स्कूल जाने दो, प्रणाम बेटा